Hello everyone, welcome to GATE Academy. आज के इस छोटे से सेशन में डिस्कस करूँगा GATE 2022 की ऑफिशियल आंसर की को कैसे challenge कर सकते हैं। सबसे पहले बात करूँगा इंपॉर्टेंट डेट्स। 21 तारीख को ऑफिशियल GATE 2022 की आंसर की ऑलरेडी रिलीज हो चुकी है और आप इसको challenge केवल 22 से 25 फरवरी के फ्रेम ऑफ विंडो पे कर सकते हैं। सबको रिक्वेस्ट करूँगा, किसी को भी लगता है कि कहीं जेन्युइन डिस्क्रिपेंसी है तो पाँच सौ या हज़ार रुपये मत सोचो। अगर एक दो मार्क्स वहाँ से वापस आए तो ये एक जेन्युइन इन्वेस्टमेंट होगा, ठीक है। इसके लिए आपको जाना होगा गेट आईआईटी खड़गपुर की ऑफिशियल वेबसाइट, यूआरएल यूज करना है gate dot I I T K G P dot A C dot in. आप इस विंडो पे रूट कर दिए जाएँगे। यहाँ लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे लॉगिन पे क्लिक करेंगे, अब आप अपने यूजर पासवर्ड क्रेडेंशियल विंडो पे रूट कर दिए जाएँगे। तो वहाँ आपको यूजर नेम और पासवर्ड डालना है और लास्ट में मैथमेटिकल कैप्चर डालने के बाद इंटर हो जाना है। जैसे आप इंटर होंगे, एक्चुअली में इस पेज में रूट कर दिए जाएँगे। इस पेज में एक पॉपअप विंडो आएगा जहां आपको इंस्ट्रक्शंस वगैरह दिया होगा, आप उसको रीड कर सकते हैं। वैसे आज की इस वीडियो में मैंने इंस्ट्रक्शन का क्रक्स जो है वो पूरा कवर कर लिया है, तो आपको बहुत वरी करने की नीड नहीं है। आपको यहाँ आई एक्सेप्ट द डिक्लेरेशन करना है और यहाँ से आपको challenge करना होगा अपने आंसर्स को। लेकिन आपको यहाँ से challenge सीधे नहीं करना है, आपको जाना है सबसे पहले व्यू एग्जाम डिटेल्स। जैसे व्यू एग्जाम डिटेल्स में जाएँगे आप रूट कर दिए जाएँगे इस पेज पे और यहाँ आपको करना है डाउनलोड मास्टर क्वेश्चन पेपर। देखो, आपका सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चन जो आपने एक्सपीरियंस किया होगा सीबीटी में और जो मास्टर क्वेश्चन पेपर है उसका सीक्वेंस अलग है, तो आपको रेफरेंस जो है वो मास्टर क्वेश्चन पेपर का ही लेना है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल हुआ, ये क्वेश्चन नंबर टू है मास्टर क्वेश्चन पेपर के हिसाब से, अ सम ऑफ मनी, लेकिन हो सकता है ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर थ्री हो। तो आप सबसे पहले अपने रिस्पॉन्स शीट में जाएँ, देखें कि आपका कौन सा क्वेश्चन में आपको एम्बिग्यूटी लग रही है या मिस्टेक लग रहा है। उसके बाद आप देखें कि हाँ, यहाँ क्वेश्चन नंबर टू था, आपका आंसर 500 आया था, लेकिन आईआईटी ने जो ऑफिशियल आंसर की रिलीज की है उसमें आंसर 1000 था। तो अब आपको इस क्वेश्चन को challenge करना है, तो क्वेश्चन नंबर जो रिफर करेंगे वो क्वेश्चन नंबर टू रिफर करेंगे। जैसे आप इलेक्ट्रॉनिक्स के हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स के, और एप्टीट्यूड सेक्शन का है तो एप्टीट्यूड। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, जो आप रिफर, रेफरेंस लेंगे वो मास्टर क्वेश्चन पेपर का लेंगे, और मास्टर क्वेश्चन पेपर का आंसर की भी बगल में है। तो मतलब कि आपको जो क्वेश्चन पेपर और आंसर की डाउनलोड करना है वो यहाँ से क्वेश्चन पेपर और आंसर की डाउनलोड करना है, ये यहाँ से। और आपको मैप करना है कि आपको क्वेश्चन जो आपने अपने रिस्पॉन्स शीट में देखा था और यहाँ अपने मास्टर क्वेश्चन पेपर में कहाँ मैप हो रहा है, रेफरेंस लेना है आपको मास्टर क्वेश्चन पेपर का। ऐसा क्यों? क्योंकि आपको शायद ये पता होगा कि क्वेश्चन सफल थे, किसी के लिए सेम क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर वन था, किसी दूसरे बच्चे के लिए same question question number five था, इवन ऑप्शंस भी सफल थे। तो इसके लिए कहीं ना कहीं आपको एक प्रिंसिपल रेफरेंस की नीड थी। तो आगे आईआईटी के बंदों ने इसको क्लियर बोला है कि रेफरेंस आपको इसका लेना है, ठीक है, ठीक। इसके बाद जैसे आपको सबसे पहले सिलेक्ट करना है पेपर, सिलेक्ट करने के बाद ठीक है आप अपना सिलेक्ट कर लें पेपर, उसके बाद सब पेपर, उसके बाद क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर अपने मास्टर क्वेश्चन पेपर के हिसाब से, और इसके बाद जस्टिफिकेशन आपको टाइप करना है। और मैं आपको ये बोलूंगा कि ये डाउनलोड अपलोड जो पीडीएफ का ऑप्शन है ना, ये सबसे महत्वपूर्ण है। तो आप एक काम करो कि रेफरेंसेस अगर तीन चार स्टैंडर्ड बुक्स की है ना, तो बाकायदा वो बुक का स्क्रीनशॉट लो, उसके ऊपर में प्रॉपरली रेफरेंस दो कि ये इस बुक का है, इस ऑथर का है, इस एडिशन का है, और उसके बाद इसको अटैच करो। और लास्ट में मेरे हिसाब से तुम्हारा खुद का वर्कआउट भी रहे। तो ये सब अगर तुम अटैच करोगे तो डेफिनेटली आपको बेनिफिट मिल सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज बताऊँ, ऐसा नहीं है कि पाँच के बिहाफ में एक बच्चा challenge कर दिया तो उससे कोई बहुत फर्क पड़ेगा, उनको वॉल्यूम से भी इक्वली मतलब है। तो वो लास्ट में उनका एल्गोरिदम ही चेक करके बताए, बताएगा कि किस क्वेश्चन में सबसे ज्यादा डाउट रेज हुए हैं या सबसे ज्यादा कॉन्टेस्टेंट रेज हुए हैं, वो उसी क्वेश्चन को ज्यादा अच्छे से स्क्रूटनाइज करेंगे। तो मेरे को लगता है कि अगर किसी क्वेश्चन में मिस्टेक है ना तो वॉल्यूम भी रखना, ऐसा नहीं कि पाँच मिलके एक कर दिए या दस मिलके एक कर दिए, अलग अलग करो। इन्वेस्टमेंट में बोल रहा हूँ ना कि हमेशा और हमेशा पे बैक करेगा। तो मेरे को लगता है it's been more than enough. चले फिर, बाय बाय, टेक केयर।